नमस्कार दोस्तों, आज मैं राजस्थान में हूँ और राजस्थान में हम कुछ अपने मित्रों से मिले तो उन्होंने ये पगड़ी उपहार स्वरूप हमें भेंट करी और उन्होंने खास तौर पे कहा कि आप ये पगड़ी पहनकर वीडियो बनाएंगे तो उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। तो कोई व्यक्ति अगर कोई चीज़ प्यार से कहे तो उसको इनकार नहीं करना चाहिए। मैं बात करने वाला हूँ मिथुन राशि की, और मिथुन राशि के जो भी जातक हैं उनके लिए मंगल का परिवर्तन क्या रिजल्ट लेकर आएगा मैं आपको बताने वाला हूँ। 1 जुलाई को मंगल जो है सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे और मिथुन राशि वालों के जीवन में क्या बेहतरी आने वाली है इस परिवर्तन से मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे मेरे सर के ऊपर आज ये शानदार सी पगड़ी है तो मैं आपको बताने वाला हूँ मिथुन राशि वाले भी अब राज करने वाले हैं, उनके सर पर भी ताज आने वाला है। मंगल का परिवर्तन आपके लिए इतना शानदार होने वाला है। मिथुन राशि के जातकों के लिए मंगल आपके छठे और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं और तीसरे भाव में गोचर कर रहे हैं। तो मंगल का सिंह राशि में जाना मिथुन राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट लेकर आएगा। अच्छे बुरे दोनों परिणाम मिलेंगे, लेकिन अच्छे ज़्यादा मिलेंगे। इस समय में आप देखेंगे यह समय आपका व्यक्तिगत विकास होगा, यानी आपकी जो पर्सनल चीज़ें हैं वो चीज़ें बढ़ने वाली हैं। यात्राएं आपकी लाभकारी रहेंगी। करियर के लिहाज से आप देखेंगे आपकी नौकरी लगने के योग हैं, नौकरी में नए अवसर मिलने के योग हैं, नौकरी में चली आ रही समस्याओं से मुक्ति मिलने के योग हैं। कुल मिलाकर नौकरी के लिए समय बहुत अच्छा है। नौकरी में प्रगति और तरक्की के रास्ते खुलने वाले हैं। कुछ लोगों को तो विदेश जाकर भी नौकरी का सुअवसर मिल सकता है, विदेश जाएं और नौकरी करें। मंगल जब भी सिंह राशि में जाएंगे तो मिथुन राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। नौकरी करने वालों के लिए, बात करें व्यापार करने वालों के लिए तो आप कोई बढ़िया नए बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं, कोई बढ़िया व्यापारिक डील कर सकते हैं। आप अपने प्रतिद्वंदियों को, अपने दुश्मन को टक्कर दे सकते हैं। तो मिथुन राशि वालों के लिए व्यवसाय हो या नौकरी हो, उसमें बहुत बढ़िया तरक्की के रास्ते खुल रहे हैं। आप अपने व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए, नौकरी को आगे बढ़ाने के लिए खूब प्रयास करेंगे, जिसमें अधिकतर मामलों में सफलता मिलेगी। आप अपने काम को आउटसोर्स करवा सकते हैं, यानी अपने काम को अलग-अलग जगहों पर दे सकते हैं। कुल मिलाकर मंगल जैसे ही सिंह राशि में जाएंगे 1 जुलाई से आपका नौकरी में तरक्की, प्रॉफिट, मुनाफा जो भी कहें वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। व्यापार में भी बढ़ना शुरू हो जाएगा। आर्थिक रूप से देखा जाए तो आप भाग्यशाली रहेंगे। इस दौरान आप अच्छा खासा पैसा कमा पाएंगे।
जीवन के हर पल का आनंद ले पाएंगे, जीवन में जो भी जरूरत की चीजें हैं उनको खरीद पाएंगे। विदेश में भी तरक्की, देश में भी तरक्की, विदेश जाकर भी तरक्की, विदेश से देश में आकर भी तरक्की, यानी दोनों हाथों में लड्डू। पर्याप्त मात्रा में पैसा बचाने के मौके मिलेंगे, खर्च भी बढ़ेगा, आमदनी के रास्ते खुलते ही चले जाएंगे। अगर प्यार इश्क मोहब्बत की बात की जाए तो समझदारी से आपके नए रिश्ते प्यार इश्क मोहब्बत के बनेंगे। पुराने रिश्ते जो कड़वाहट थी उनमें भी अब प्यार भर जाएगा। आप अच्छे से एक दूसरे के करीब आएंगे, एक दूसरे को अच्छे से समझेंगे। जीवन साथी के साथ रिश्ता खूब प्यार भरा होगा। स्वास्थ्य को लेकर कोई बहुत बड़ी दिक्कत नहीं है, छोटी मोटी परेशानियां आएंगी। तीसरे भाव में बैठे मंगल छठे, नौवें और दसवें भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, तो इसके परिणाम स्वरूप आपको क्या रिजल्ट मिलेंगे वो भी बताऊंगा, ध्यान से बने रहिए वीडियो में। तीसरे घर में मंगल को साहस मिल जाता है। तीसरे घर में जब भी मंगल जाता है तो वो साहसी हो जाता है, यानी उसका बल जो है डबल हो जाता है। अब आप किसी भी परिस्थिति से, किसी भी परेशानी से डरेंगे नहीं और हर परेशानी से बाहर निकलने का रास्ता आपको पता होगा कि ये समस्या है, इससे बाहर कैसे निकला जाए। सफलता पाने के लिए जो तरीके आपको अपनाने होंगे आप उन तरीकों को अपनाएंगे। जीवन में स्वतंत्र रूप से काम करेंगे। रिश्तों में कई बार खुद को साबित करने के लिए आप थोड़ी सी कटु वचन का प्रयोग कर सकते हैं, तो मीठे वचन बोलिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं, बहुत कुछ दुनिया को सिखाने वाले हैं, आप बहुत सारा ज्ञान हासिल करने वाले हैं, बहुत बुद्धिजीवी बनने वाले हैं, नई नई चीज़ों की खोज करने वाले हैं, तरक्की होने वाली है। आप कुल दीपक की तरीके से चमकने वाले हैं। व्यापार, नौकरी, शिक्षा, हर जगह पर बढ़ोतरी होने वाली है। परिवार में खुशियां आने वाली हैं। एक नए दृष्टिकोण के साथ, एक नई सोच के साथ आगे बढ़ने वाले हैं। बहुत ही बढ़िया समय है। विनम्रता, जितना आप प्यार से बात करेंगे, जितना झुक के बात करेंगे, जितनी मीठी बात करेंगे, उतनी तरक्की आएगी। आपके ससुराल वालों की भी तरक्की होगी, आपकी भी तरक्की होगी। खाओ पियो ऐश करो। बड़े भाइयों से आपको आशीर्वाद मिलेगा। गाय की सेवा करने से लाभ मिलेगा। कोई भी ऐसी गलती मत करिएगा जिससे आपको नुकसान हो। पराई स्त्री पर नजर मत डालिएगा। जिम वगैरह के शौक होंगे, बॉडी वॉडी बनाएंगे। चांदी का छल्ला आप पहन सकते हैं। हाँ, कुछ दुष्ट दोस्त यार होंगे जो आपका पैसा खा सकते हैं, उनसे बचने की कोशिश करिएगा। बहुत ही बढ़िया समय है, बहुत ही शानदार समय है। जितनी भूख हो उतना ही खाएं, जरूरत से ज्यादा ना खाएं। खुद खाएं मिठाई, दूसरों को भी खिलाएं मिठाई। मंगल की जो दृष्टि है वो छठे, नौवें और दसवें घर पर होगी। तो मंगल आपको इतना धन देंगे, इतनी तरक्की देंगे कि आपके पास पैसों की कमी नहीं होगी। आप इतना बढ़िया काम करेंगे कि यश, मान, सम्मान कमाते चले जाएंगे, प्रमोशन होती चली जाएगी, तरक्की मिलती चली जाएगी, व्यापार बढ़ता चला जाएगा। बस मीठी भाषा बोलिए, विनम्रता स्वभाव में लेकर आइए। मंगल की दृष्टि जो है आपको पैसा कमाने के रास्ते में कोई कमी नहीं होने देगी। खूब पैसा कमाएंगे, खूब धन का आनंद लेंगे, खूब बढ़िया तरीके से आगे बढ़ते चले जाएंगे।
दिखावेबाजी, शोबाजी में पैसे को खर्च मत करिएगा। मित्रों की फालतू की बातें सुनकर पैसा खर्च मत करिएगा। आपकी कलम की ताकत जो है तलवार से तेज होगी। आपके जोरदार और सफल प्रयास आपको विजयी बनाएंगे, सुखी बनाएंगे, कर्ज मुक्त बनाएंगे। आप यकीन मानिए, बढ़िया, शानदार। छठे भाव पर दृष्टि होगी, नौवें भाव पर दृष्टि होगी तो कर्म भी जुड़ेगा, धर्म भी जुड़ेगा, धार्मिक यात्राएं भी होंगी, नौकरी व्यवसाय की समस्याएं समाप्त होती चली जाएंगी, पारिवारिक सुख भी मिलेगा, रोग मुक्ति भी होगी, कर्ज मुक्ति भी होगी, अनुशासन भी होगा, जीवन में सब कुछ वैसे होगा जैसे आपको चाहिए। तो कुल मिलाकर अगर आप मिथुन राशि के जातक हैं तो आपके लिए सुनहरे अवसर, सुनहरे अवसर आने वाले हैं। यकीन मानिए, जैसे मैंने आज ये पगड़ी पहनी है, मेरे जो चाहने वालों ने मुझे ये पगड़ी बनाई, अब आपके सर पर भी ऐसे ही पगड़ी सजने वाली है, ताज सजने वाला है सफलता का, खुशियों का। अगर आपकी जन्म कुंडली में मंगल खराब नहीं है तो यकीन मानिए सब कुछ बढ़िया होने वाला है। कतई चिंता की आवश्यकता नहीं। जुलाई का महीना शानदार रहेगा। बस एक बात कहूंगा, उतना ही खाइए जितना पचा सके, वरना पेट गड़बड़ हो जाएगा। फालतू की यारी दोस्ती से बचिए और गौमुख वाले मकान में जो लोग रहते होंगे वो दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अगर मंगल आपकी जन्म कुंडली में खराब है तो थोड़ी सी चीनी वाली रेवड़ी जिसमें सफ़ेद तिल लगा होता है उसको थोड़े से 100 ग्राम 200 ग्राम पानी में बहा दें। खुद भी मीठा खाएं, अपने मेहमानों को भी खिलाएं। यकीन मानिए मज़ा ही मज़ा है। और इस पूरे जुलाई के महीने में भगवान भोलेनाथ की भी कृपा बरस रही है। सावन का महीना आ जाएगा, हनुमान जी को मंदिर जाकर सिंदूर चढ़ाएं। मैं यही कहूँगा, आपकी सफलता की रेलगाड़ी, आपकी जो सफलता की बुलेट ट्रेन है वो चल चुकी है। अब वो आपको मंजिल तक पहुंचा कर ही दम लेगी। नमस्कार।